हेलो, वेलकम तू अंजली इचकिछे, मैं अंजली, आप सबको स्वागत करती हूँ, जैसे कि देख रहे हैं, आप लॉपडाउं का प्रियर्ड चल रहा है, हम बाहर जा नहीं सकते हैं, इसलिए आज हम घर के बनाने जा रहे हैं, ये MD ado आइधम, इसका नाम है पेडा, ये MD इन झाली इन जैसे कूंधने और पेड़ा, पीडप ज्याएं, लिक्तम बना प्रिया पेडा, so no more waste of time, चलिए देखते हैं, कैसा बनाते हैं पेडा, पहले क्या करेंगे, शुगर को हम फिस लेंगे, ब्राइंडिंग कर लेंगे, put one cup of sugar in the mixture grinder, and grind it, so friends देख रहे हैं, जैसे की sugar powder already बन चुका है, इसको हम एक बाल में डाल देंगे, जैसे की देख रहे हैं दोस्तों, पैन इत्म घरब हो गया है, अभी हम यहां पे, अमूल का फ्रेज क्रीम डालेंगे, कितना डालेंगे, एक कप, इसे ही, stir करेंगे, तकि इसमें, लॉम्स ना हो, ऐसे ही, पान से छे मिनिट तक, ऐसे ही, इसको stir करेंगे, धीमी आंच में, तरी, अभी हम इसमें, थोड़ा अमूल का पाउडर ढालेंगे, और इसे स्टर करेंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं, यह अल्रेटी बन चुका है, इसको अभी हम निकाल देंगे, देखिए, जब बन जाएगा, ऐसे दिख लेगा, थोड़ा सा घी हम प्लेट में और अपने हाथ में लगा लेंगे, अभी इसका हम एक डो बनाने वाले हैं, देखिए, अगर आपको थोड़ा मीठा कम लगे, तो आप शुगर पाउडर यूज कर सकते हो, इसके उपर, जैसे कि दोस्तों आप देख रहे हो, कि डो बहुत ही सॉफ्ट बना है, इसको हम थोड़ी देर के लिए ऐसे ही रख देंगे, ताकि वो धीरे धीरे बाइंड हो जाए, फिर कुछ देर के बाद, हम उसको, देखिए दोस्तों, जैसे कि हमारा ये डो बन चुका है, अभी इसका हम गूल-गूल बनाएंगे ऐसे, उससे पहले हम थोड़ा हाथ में ओयल ले जाएंगे, ऐसे करके, इसको ऐसे गूल-गूल बनाएंगे, देखिए, देखिए एक तम पेड़े की तरह दिख रहा है, देखिए दोस्तों, ये अब हमारा पेड़ा बन चुका है, इसको हम एक खूंगली से बीच में ऐसे प्रेस करेंगे, देखिए, सबका ऐसे प्रेस करेंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं, ये हो गया है, इसके उपर हम गार्नेशन करने के लिए, यहां पे आलमन का पादाम काट के, इसके पीचिए में, इसे सल जाने के लिए, हम दे सकते हैं, देखिए, जैसे कि आप देख रहे हैं, इस पेड़ा बनके अपने रेडी हो चुका है, कैसे दिख रहे हैं पेड़ा, एक तुम दिख रहे हैं ना, दुकान से लाने वाले के लाई हैं, आप पेड़ा बना सकते हैं, I hope you all like this video, thank you for watching this video, if you like this video, please hit the like button and subscribe the channel and press the bell icon, thank you,